Hey guys, what's up? I hope आप सब लोग ठीक होंगे, मेरा नाम है केरन तो दोस्तों आप लोगों ने एक चीज नोटीस किया होगा कि काफी टाइम से Motorola का कोई स्मार्टफोन नहीं आया है जिसते इंडियन मार्केट में कुछ कमाल किया हो बट अभी स्टोरी चेंज होने वाली है क्योंकि Motorola की तरफ से एक नया स्मार्टफोन आ रहा है जिसका नाम है Motorola One Power जो काफी अच्छे-च्छे स्मार्टफोन जैसे कि Nokia 6.1 Plus, Redmi Note 5 Pro जैसे स्मार्टफोन को एक टाइट कॉम्पटिशन दे सकता है क्योंकि अभी तक तो इस स्मार्टफोन में मुझे कोई कमी देखने को नहीं मिली है जैसे कि Nokia 6.1 Plus में हमें देखने को मिलती है वैसे no doubt Nokia 6.1 Plus काफी अच्छा स्मार्टफोन है बट उसमें बैटरी स्रिफ 3060 mH का है बट हाँ stock Android होने की वज़े से ठीक ठाक बैटरी बैक अप मिल जाता है बट अभी Motorola One Power में आप लोगों को 5000 mH का बैटरी देखने को मिल जाएगा वो भी stock Android के साथ जो इस फोन का हाईलाइटिंग फीचर है बट सिर्फ बैटरी नहीं इसके अलावा भी इसमें हमें 6.2 इंचेस का Full HD Plus IPS LCD डिस्पले देखने को मिलता है वो भी notch के साथ जिसका आजकल ट्रेंड चल रहा है तो इस स्मार्टफोन का साइज भी थोड़ा बड़ा होने वाला है बट आजकल सारे स्मार्टफोन इसी साइज कहा रहे हैं तो फिर लोग भी इसी साइज के स्मार्टफोन को देखना पसंद करते हैं तो अब इसके performance की बात कर लेते हैं तो इसमें आप लोगों को Snapdragon 636 प्रोसेसर देखने को मिलेगा विद Adreno 509 GPU जो आप लोगों को Nokia 6.1 Plus और Redmi Note 5 Pro में भी देखने को मिला था तो performance के मामले में तो इस स्मार्टफोन में आप लोगों को कहीं पर भी कोई कमी देखने को नहीं मिलेगी बाकि इसके कैमरे की अगर बात करें तो इसमें आपको dual rear camera देखने को मिल जाएगा 16 plus 5 megapixel का और front camera देखने को मिल जाएगा 12 megapixel का तो on paper तो camera काफी impressive लग रहा है बट actual में तो camera को use करने के बाद ही पता लगेगा कि इसका performance कैसा होने वाला है इसके अलावा fingerprint scanner पीछे की और ही होगा और 5000 mAh का बैटरी दिया हुआ है तो उसके लिए fast charging का support भी मिल जाएगा जिसको Motorola वाले turbo power charger कहते है और अच्छी बात यह है कि यह fast charger आप लोगों को box में ही मिलेगा और शायद यह smartphone आप लोगों को 4GB RAM with 64GB memory storage वाले variant में ही देखने को मिलेगा और ऐसा भी कहा जा रहा है कि इस smartphone का price इंडिया में 15,000 के उपर नहीं होने वाला है तो अगर इसी price में यह smartphone launch होता है जो कि October में launch होने वाला है and most probably 4th October को तो 14, 15 या फिर 16,000 की range में यह best smartphone बन सकता है तो अगर यह smartphone इसी price में launch हो जाता है तो Nokia 6.1 Plus and Motorola One Power में से आप लोग कौन से smartphone लेना पसंद करोगे comment करके जरूर बताना तो दोस्तों बस आज के लिए इतना ही I hope आप लोगों को यह video पसंद आया होगा अगर video पसंद आया तो इस video को like जरूर करिएगा और ऐसे interesting videos में आप लोगों के लिए लाती रहूंगी तो channel को subscribe करना मत भूलिएगा